मेरे एक सब्सक्राइबर ने पूछा कि सिंह भाई आप मुझे mushroom ki sabji बनाना बताओ जो बहुत आसान तरीके से बन जाए। तो मैंने उनको जवाब दिया कि mushroom ki sabji तो मैंने बहुत सारी डाल रखी है, चार पांच वीडियो डाल रखे हैं उसके अंदर, आप उससे देख के सीख सकते हैं। तो बोले नहीं सर, मुझे बिल्कुल ऐसा चाहिए, मैं बैचलर हूँ, बिल्कुल अलग रह रहा हूँ, जॉब कर रहा हूँ, तो मुझे ऐसी सब्जी बताइए कि जिल बिल्कुल आसान तरीके से हम बना सकते हैं। तो मैंने कहा बिल्कुल बना के दिखा देता हूँ आपको। तो ये सब्जी mushroom की बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। बनानी कैसे, चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने सबसे पहले लिए दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिनको मैंने ब्राउन कर लिया है। जी हाँ, बिल्कुल तल के इनको ब्राउन कर लिया है। और यहाँ पर लिए सात से आठ कलियाँ लहसुन की, जिनको मैंने गोल्डन ब्राउन किया है। लहसुन को जलाना नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि लहसुन हमें जलाना नहीं है। एक इंच का अदरक का टुकड़ा, वो भी हमने तेल के अंदर फ्राई कर लिया था। जी हाँ, ये सब चीज़ें हो चुकी है। इनको हम क्या करेंगे, तीनों चीज़ों को हम इसके अंदर डालेंगे मिक्सी के जार में और इसको पीस लेंगे, इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो तीनों चीज़ों को मैंने प्याज, अदरक और लहसुन को डाल के स्मूथ सा पेस्ट बना लिया। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। यहाँ पर मैंने चार सौ ग्राम mushroom लिया। जी हाँ, mushroom हर जगह मिल जाती है, आसानी से मिल जाती है। आजकल तो ऑर्गेनिक mushroom आ रही है तो हर जगह मिल जाती है। इसको हमें अच्छे से धोना है, इसकी जो मिट्टी है ना, इसके ऊपर ऑर्गेनिक मिट्टी आती है, उसको हमें धोना है। तो बस पानी डालेंगे अंदर इसके अंदर और इसको रगड़ रगड़ के एक एक पीस को धोना है अच्छी तरह से। दो तीन पानी से धोना है कि बिल्कुल इसकी मिट्टी जो है ना, ऑर्गेनिक जो मिट्टी होती है वो इसके अंदर से हट जाए। तो बस ये देखिए, mushroom मैंने इसके अंदर अच्छी तरह से धो ली है और जितनी मिट्टी थी ना वो मैंने हटा ली है। चार से पाँच पानी से मैंने इसको धोया है। अब इसको काटना कैसे, पीछे का पार्ट इस तरह से काटेंगे और एक बटा दो भाग करेंगे। जी हाँ, एक बटा दो भाग करना है, छोटी नहीं करनी, क्योंकि mushroom जब पकेगी ना तो वो वैसे भी और श्रिंक हो जाती है, जैसे कॉटन का कपड़ा श्रिंक होता है ना, इस तरह से छोटी छोटी हो जाती है। तो बस ये इस तरह से मैंने mushroom को काट लिया है। जितने भी mushroom हो आपका, बड़ी हो छोटी हो, उसको एक बटा दो भाग के अंदर करना है। आप चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। यहाँ पर हम इसको मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेट के लिए मैं इसमें आधा टी स्पून डाल रहा हूँ हमारा मिर्ची पाउडर, और इसके बाद डाल रहा हूँ एक टी स्पून हमारा धनिया पाउडर, और इसके बाद डाल रहा हूँ हाफ टी स्पून आमचूर पाउडर, खटाई के लिए बहुत मस्त फ्लेवर आएगा इसके अंदर। और वन फोर टी स्पून इसके अंदर डाल रहा हूँ काली मिर्च का पाउडर, और इसके बाद इसके अंदर डालेंगे वन फोर टी स्पून हमारा गरम मसाला। ज़्यादा मैरिनेशन इसमें नहीं करना, दो बार मैरिनेशन करूंगा। और दो पिंच हींग, हींग जरूर डालिएगा, इसका फ्लेवर बहुत उठ के आएगा। मैरिनेशन हम दो बार करेंगे इसमें, बताऊंगा आपको किस तरह से आगे करना है। यहाँ पर चार टेबल स्पून मैंने दही लिया है, दही मीठा होना चाहिए, खट्टा नहीं होना चाहिए। और दो मैंने लहसुन की वो जो है कलियाँ नहीं ली है, पूरा लहसुन साबुत लिया है। ऊपर का छिलका आप इसका हटा लीजिए, जो सॉफ्ट छिलका हो वो इसके अंदर नहीं आना चाहिए, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डाल इस, इसके अंदर डाल देंगे और इसको करेंगे मिक्स। मैरिनेशन होगा इसका दो बार, जी हाँ, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो बस इसको एक बार मिक्स करते हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं भूल गया था आपको बताना कि मैंने नमक डालना इसके अंदर भूल गया था। तो नमक मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ एक टीस्पून, बाकी स्वाद के अनुसार ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। तो ये नमक डाल के वापस से मैं इसको मैरिनेशन कर रहा हूँ। तो दो बार मैरिनेशन करेंगे, एक बार तो मसालों के साथ और दूसरी बार कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। मैरिनेशन करने के बाद इसको 10 मिनट के लिए होल्ड पे रखना है। जी हाँ, 10 मिनट मैरिनेशन के लिए इसको होल्ड पे रख देंगे।
और इसके बाद हम दूसरा मैरिनेशन करेंगे। 10 मिनट मैंने इसको मैरिनेशन करके होल्ड पे रखा कि मसाले जो है ना अच्छी तरह से इसके फ्लेवर mushroom के अंदर आ जाएं, इसीलिए मैंने पहले मसाले के अंदर ये डाला। और दूसरे के अंदर हम क्या डालेंगे, हमारा प्याज, अदरक और लहसुन का पेस्ट है ना, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। वो इसके अंदर अच्छी तरह से मिक्स करके इसको दूसरा मैरिनेशन देना है। जी हाँ, दूसरा मैरिनेशन देना है। इसको भी एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसको भी 10 मिनट के लिए बिल्कुल छोड़ देंगे। जी हाँ, तो ये मैंने मिक्स कर दिया, इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर क्या करना है हमें। यहाँ पर मैं एक कढ़ाई ले रहा हूँ, उसके अंदर डाल रहा हूँ दो बड़े चम्मच वेजिटेबल ऑयल। आप चाहें तो सरसों का तेल भी ले सकते हैं, कोई भी ऑयल ले सकते हैं। ऑयल जब गर्म हो जाए, एक टीस्पून डाल रहा हूँ इसके अंदर साबुत जीरा और इसके अंदर डाल रहा हूँ खड़े मसाले। इसे मैंने लिए दो तेज़पत्ता, तीन हरी इलायची, दो काली इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और सात से आठ हमारी काली मिर्च, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। और फ्लेम बिल्कुल स्लो रहेगी, वो इसलिए मैं आपको बताऊंगा आगे फ्लेम क्यों स्लो रहेगी। स्लो फ्लेम पे हम इसको पकाएंगे करीबन एक मिनट के लिए, अरोमा इसका सारा का सारा ऑयल के अंदर आ जाए। एक मिनट मैंने पकाया, फ्लेम बिल्कुल स्लो रहनी चाहिए। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी और इसके बाद डालेंगे एक टीस्पून हमारी कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। फ्लेम बिल्कुल स्लो रखनी है इसके अंदर, इसीलिए कि मसाले हमारे जले नहीं। बस इसको एक बार मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद बस दो मिनट के लिए मिक्स करेंगे, दो सेकंड के लिए मिक्स करेंगे, मतलब ये समझ लीजिए दो मिनट नहीं। और इसमें हम डाल देंगे हमारा mushroom का बिल्कुल बैटर। ये mushroom हमने इसके अंदर डाल दिया और इस मसाले को हमें अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे भूनना है। अब फ्लेम आप मीडियम कर सकते हैं, मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छी तरह से भूनना। जितना अच्छा मसाला भुनेगा ना हमारा, उतनी अच्छी हमारी सब्जी बनेगी। चाहे कोई सी भी सब्जी हो, मसाला आपने भून लिया तो आपकी सब्जी बहुत शानदार बनेगी। इसको मैंने सात से आठ मिनट मसाले को भूना, बिल्कुल मीडियम स्लो फ्लेम के ऊपर या मीडियम फ्लेम के ऊपर भून सकते हैं। लगातार चलाते हुए भूना तो ये देखिए मसाले की कंसिस्टेंसी कितनी शानदार आई है। लेकिन अभी mushroom तो पक चुकी है पूरी की पूरी, लेकिन हमें इसमें करना है ग्रेवी। अगर आप नॉर्मल ऐसे खाना चाहें तो आप भी खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये मैंने ग्रेवी के लिए जो हमारा बैटर था ना, जो हमारे बैटर के अंदर, उसके अंदर एक गिलास पानी डाला और ये मसाला भी हमने यूज़ कर लिया इसके अंदर। और इसको बस एक बार मिक्स करेंगे और इसको हम पकाएंगे बिल्कुल स्लो फ्लेम के ऊपर पाँच मिनट के लिए। तो एक बार इसको हम कर देते हैं मिक्स और मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा के पकाएंगे इसके अंदर पाँच मिनट के लिए। उसके बाद कंसिस्टेंसी आप देखिएगा, तो पाँच मिनट इस पर ढक्कन लगा के स्लो फ्लेम, ध्यान रखिएगा स्लो फ्लेम, स्लो फ्लेम पे हमने इसे पकाया। अब कंसिस्टेंसी आप देखिए, बिल्कुल mushroom तो हमारी पहले ही पक चुकी थी, mushroom बहुत जल्दी पक जाती है इसके अंदर। तो ये देखिए, ये कंसिस्टेंसी हमें चाहिए थी कि इसकी जो ग्रेवी भी है उसकी कंसिस्टेंसी भी देखिए आप। ये देखिए, पहले तो आपको mushroom की कंसिस्टेंसी दिखाता हूँ और ये ग्रेवी कंसिस्टेंसी, ये बिल्कुल परफेक्ट हमें ये चाहिए थी। तो बस अब हमें क्या करना है, इसके अंदर डालेंगे हमारा हरा धनिया। भैया इसके बगैर तो हमारी रेसिपी बिल्कुल अधूरी है। ये डाल देते हैं। इसके बाद आप खाना कैसे पसंद करेंगे, गर्मा गर्म करते हैं सर्व। आप रोटी के साथ, राइस के साथ, चावल के साथ, जिसके साथ आप खाना पसंद करें ना उसके साथ खाइए। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी आपको। अच्छी लगी हंड्रेड परसेंट दोस्तों, ये मेरा वादा है। तो अच्छा लगा दोस्तों मेरा वीडियो, मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिएगा। नई रेसिपी नई वीडियो से वापस आ जाता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।